नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम प्राथमिक स्तर की परीक्षा हेतु समस्त विषयों से अति महत्वपूर्ण 50 प्रश्नोत्तरों का संग्रह लेकर आए हैं। और दोस्तों, ये वीडियो CTET, uptet, किसी भी स्टेट की टेट एग्जाम हो, supertet हो, डीएलएड हो, बीएड हो या अन्य समस्त शिक्षक भर्तियों के लिए अत्यंत उपयोगी, क्योंकि इसमें हमने चारों सब्जेक्ट से कुछ क्वेश्चंस लिए हुए हैं। पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए ताकि आपको सारे प्रश्न समझ में आ जाए। गणित और manovigyan, hindi, पर्यावरण, मैंने चारों को सम्मिलित किया हुआ है इसमें। तो चलिए दोस्तों, बिना देर लगाए शुरू करते हैं। सबसे पहले बता दूं, जो लोग चैनल पर नए हैं उन लोगों से निवेदन है, चैनल को Subscribe करके घंटी का निशान जरूर दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का notification आपके पास सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है, ए ने पैंतालीस सौ रुपये एक व्यापार आरंभ किया, बाद में बी ने चौवन सौ रुपये लगाकर साझेदार हो गया। यदि वर्ष के अंत में कुल लाभ को दो एक के अनुपात में बांटा गया तो बी कितने महीने बाद व्यापार में सम्मिलित हुआ? आपके ऑप्शन है पाँच महीने, चार महीने, सात महीने या छः महीने। तो इसको कैसे करेंगे ये चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं, बी ने ए ने पैंतालीस सौ रुपये लगाए हैं और बी ने चौवन सौ रुपये लगाए हैं। बी बाद में आ रहा है लेकिन ए पहले से आ रहा है। तो ए अगर बारह महीने लगाता है तो पैंतालीस सौ गुणे बारह के हिसाब से हो गया चौवन हजार रुपये। ठीक, ए ने कुल चौवन हजार रुपये लगाए, इसीलिए उसको कितना लाभ दिया गया, दो एक का लाभ है तो ए का दो है और बी का एक है। अब आप ऐसे समझ लीजिए कि अगर चौवन हजार रुपये लगाकर दो लाभ मिल रहा है, ठीक है, ये देखिए दो है, और तो जब बी को मिल रहा है एक, तो बी को मिल रहा है एक, तो बी ने कितने लगाए होंगे, सत्ताईस हजार लगाए होंगे, इसका जस्ट आधा लगाया होगा तभी तो आधा इसको लाभ मिल रहा है। तो बी ने कितने लगाए, सत्ताईस हजार, और ए ने लगाए चौवन हजार, तभी तो उसको दो एक के अनुपात में लाभ बांटा गया है। ठीक है, अब ये तो समझ में आ गया, बी ने सत्ताईस हजार लगाए और ए ने चौवन हजार, तो बी ने चौवन सौ रुपये एक महीने में लगाए हैं, तो सत्ताईस हजार रुपये कितने महीने में लगाए हैं, अब चौवन सौ एक महीने में, तो सत्ताईस हजार कितने, पांच महीने में लगाए होंगे। ठीक है, इसका मतलब है बी का रुपया जो लगा है वो पांच महीने के लिए लगा है, और महीने कितने होते हैं वर्ष में, बारह, तो बी का रुपया लगा है पांच महीने के लिए, तो कितने महीने बाद बी आया होगा, सात महीने बाद बी आया होगा, इसलिए बी को एक लाभ दिया गया है। ठीक है, दो अनुपात एक, इसीलिए बी को बी ने सात महीने बाद अपना पैसा लगाया होगा। बी सात महीने बाद व्यापार में सम्मिलित हुआ है, पांच महीने उसका पैसा लगा है, तो सात महीने बाद वो आया होगा, पांच महीने के लिए उसने पैसा लगाया होगा। ठीक है, समझ गए। चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है।
वाक्यांश का चुनाव कीजिए, हाथ कंगन को आरसी क्या, इसका क्या अर्थ है, इसका वाक्यांश का सही, इसका वाक्यांश क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं। हाथ कंगन को आरसी क्या, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं, इसका अर्थ ये होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है वॉशिंग सोडा का सामान्य नाम क्या है, ये आपको बताना है। वॉशिंग सोडा का सामान्य नाम क्या है, तो इसका जो सामान्य नाम होता है सोडियम कार्बोनेट। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है, शुतुरमुर्ग है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पांच, वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन कीजिए। विवेक ने श्रेष्ठ युग में जन्म लिया, इसका एक शब्द बताना है तो कुलीन। विवेक ने कुलीन, ठीक है, कुलीन युग में जन्म लिया है। आगे बढ़ते हैं, अगला है मानव चिंतन में तर्क का आरंभ होता है। तर्क का आरंभ कब होता है यह आपको बताना है। तर्क का आरंभ बाल्यावस्था, बाल्यावस्था में ही बालक तर्क करने लगता है। व्यवहार ही व्यक्तित्व है, यह किसका कथन है यह आपको बताना है। यह कथन है वाटसन का, व्यवहार ही व्यक्तित्व है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से जन्मजात प्रेरक कौन सा है? जन्मजात प्रेरक वो है निद्रा, खेलना, क्रोध, प्रशंसा, ये सब तो अर्जित प्रेरक है और निद्रा जो है वो जन्मजात प्रेरक है। आगे बढ़ते हैं, यदि a बटे तीन बराबर b बटे दो तो two A plus three B by three A minus two B क्या होगा? इसको आपको सॉल्व करना है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो a बाय थ्री बराबर b बाय टू है, तो a अपॉन बी बराबर ये थ्री इधर चला जाएगा तो थ्री बाय टू। इसका क्या मतलब है, a की वैल्यू है थ्री और b की वैल्यू है टू, ठीक है। इसमें क्या है, a की वैल्यू है थ्री और b की वैल्यू है टू, तो इसको क्या करेंगे, इसको हम सिंपली रख के देख लेंगे। A यहाँ पे टू ए है तो a की जगह थ्री रख देंगे, टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, और थ्री बी है, आगे देखिए थ्री बी है इस जगह, तो b की वैल्यू है टू, टू थ्री जा सिक्स और थ्री ए थ्री थ्री जा नाइन, और ये टू बी है तो टू बी का मतलब बी की वैल्यू हमने कितनी टू मानी तो टू टू जा फोर, तो इसकी इक्वेशन क्या बनेगी वो देख लीजिए। इसका हो गया सिक्स प्लस थ्री बी है तो ये हो जाएगा सिक्स अपॉन थ्री ए है तो नाइन माइनस ये टू बी है तो बी की वैल्यू टू थी तो टू टू जा फोर। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, छः माइनस चार हो जाएगा दो, ठीक है, दो माइनस छः बटे नौ, दो माइनस छः बटे नौ, तो छः बटे नौ को सॉल्व कर लेंगे, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, तो two, two minus two by three आ जाएगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, थ्री टू जा six minus two equal to three two जा सिक्स, ठीक है, सिक्स और सॉरी ये प्लस है, six plus two equal to eight, eight upon three. इसका सही उत्तर क्या आएगा? एट अपॉन थ्री। ये आपका रहा एट अपॉन थ्री। चलिए आगे बढ़ते हैं। शिक्षा में प्रयोजनवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन है? इसका आपको सही उत्तर देना है। प्रयोजनवाद की विचारधारा का समर्थक कौन है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है विलियम जेम्स। आगे बढ़ते हैं। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। ये चार दिए हुए हैं और इसमें जो शुद्ध है उसका चयन करना है, तो ये लास्ट वाला सुषुप्ति, ये इसका शुद्ध चयन है। आगे बढ़ते हैं। लोहे की चादरों की एक कोटिंग है। कोटिंग किससे की जाती है लोहे की चादरों की? जस्ता। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ के लिए किया है? ये आपको बताना है। तो ये है आपका सही उत्तर, सृजनात्मक। अभिसारी चिंतन का प्रयोग सृजनात्मक के अर्थ में किया है। आगे बढ़ते हैं। पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज्यादा बुद्धिमान होते हैं, यह कथन किसको दर्शाता है? लैंगिक पूर्वाग्रह को दर्शाता है। पुरुष स्त्रियों से ज्यादा बुद्धिमान होते हैं, लैंगिक पूर्वाग्रह को दर्शाता है। आगे बढ़ते हैं। संचारी भावों की संख्या कितनी है? तैंतीस। कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस के रूप में नहीं जानी जाती है? ये आपको बताना है, नहीं जानी जाती। तो नाइट्रस ऑक्साइड तो जानी जाती है, लेकिन ये आपकी हाइड्रोजन नहीं, ग्रीन हाउस गैस हाइड्रोजन नहीं, नाइट्रस ऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन है, लेकिन हाइड्रोजन नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अधिगम सर्वोत्तम होगा जब, चार ऑप्शन आपको दे रखा है, इसमें कौन सा सही? अधिगम सर्वोत्तम होगा जब अभिप्रेरणा होगा, ठीक है, अधिगम सर्वोत्तम तब होगा जब अभिप्रेरणा होगी। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, असंगठित घर से आने वाला बच्चा सबसे अधिक कठिनाई का अनुभव कब करता है? स्वतंत्र अध्ययन में कठिनाई का महसूस करता है जब असंगठित घर से बच्चा आता है। आगे बढ़ते हैं। व्यतिक्रम शब्द का पर्याय क्या है? तो व्यतिक्रम शब्द का पर्याय है अरविंद। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तुर्की भाषा का है? तो तुर्की भाषा का कौन सा शब्द है? कैंची। याद रखिएगा, कैंची कैसा शब्द है? तुर्की भाषा का शब्द है। अगला प्रश्न है, यह संख्याओं का लासा तथा मासा 120 और 12, उनमें से एक संख्या 30 है तो दूसरी संख्या ज्ञात की। बहुत ही आसान होते हैं ये सवाल। इसमें क्या करते हैं, लासा और मासा का गुणा कर देते हैं, लासा गुणे मासा, ठीक है, एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर दोनों संख्या का गुणनफल, ठीक है। तो 120 गुणे 12 बराबर एक संख्या 30 है तो दूसरी संख्या में निकालनी, मान लीजिए x मान लिया, तो 30 चौको 120, तो 12 चौको 48, इसकी जो दूसरी संख्या है वो है एक सौ अड़तालीस, सॉरी अड़तालीस, ठीक है। दोनों संख्या का देखिए एक संख्या गुणा कीजिए दूसरी संख्या से बराबर एलसीएम इंटू एचसीएफ, दोनों को बराबर कर दीजिए, 120 गुणे 12 बराबर 30 गुणे दूसरी संख्या, तो इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो आ जाएगा उत्तर, 48 उत्तर आएगा। ए बी सी किसी काम को 20, 30, 60 दिन में कर सकते हो, ए उस काम को कितने दिन में पूरा कर सकता है यदि बी और सी द्वारा हर तीसरे दिन उसकी मदद की जाए। ध्यान से देखिएगा प्रश्न को, ए कितने दिन में कर रहा है? बीस दिन में, बी तीस दिन में और सी साठ दिन में। देखिए ए कर रहा है बीस, बी कर रहा है तीस, सी कर रहा है साठ दिन में, ठीक है। अब इनकी कार्य क्षमता निकाल लेते हैं, कुल काम हो जाएगा साठ, इनका लासा निकाल लिया तो बीस तिया साठ, तीस दूना साठ, साठ एकम साठ, मतलब कार्य क्षमता कितनी? ए की तीन है कार्य क्षमता, बी की दो है और सी की एक है। ध्यान रखिएगा, याद रखिएगा, आगे ये अभी काम आने वाला है। ए की तीन, बी की दो और सी की एक। अब क्वेश्चन कह क्या रहा है, ए उस काम को कितने दिन में कर देगा यदि बी और सी द्वारा हर तीसरे दिन उनकी मदद की जा रही है, ठीक है, हर तीसरे दिन। तो देखिए तीन दिन में ए कितना काम कर पाएगा, ए एक दिन में तीन काम कर रहा था तो तीन दिन में कितना काम करेगा, तीन तिया नौ, ठीक है। और हर तीसरे दिन बी और सी उसकी मदद कर रहा है, तो तीसरे दिन कर रहा है, मतलब एक ही दिन कर रहा है लेकिन तीसरे दिन कर रहा है, फर्स्ट सेकंड दिन छोड़ के तीसरे दिन कर रहा है। तो क्या होगा, देखिए ए तीन काम कर पा रहा था और बी दो और सी एक, तो मतलब बी और प्लस सी दोनों मिलाकर दो और एक तीन, तीन काम कर रहे हैं दोनों मिला के, ठीक है। और ए अकेले नौ काम कर रहा है तीन दिन में और बी प्लस सी तीसरे दिन काम कर रहे हैं तीन, तो टोटल मिला के हो गए बारह। समझ गए, मतलब तीन दिन में टोटल काम कितना कर पा रहे हैं, बारह। तीन दिन में काम हो रहा है बारह। आगे देखते हैं, बारह काम हो रहा है तीन दिन में और काम टोटल कितना था साठ। बारह काम तीन दिन में हो पा रहा और साठ काम टोटल करना था, तो साठ कितने में हो पाएगा, तीन बटे बारह गुणे साठ, बारह पंचे साठ, ये रहा तीन पचे पंद्रह। तो इसका उत्तर कितना आएगा, यदि बी और सी द्वारा हर तीसरे दिन उसकी मदद की जा रही है तो ए उस काम को पंद्रह दिन में कर पाएगा। इसका सही उत्तर होगा पंद्रह दिन। समझ में आया? अगर नहीं समझ में आया रिवाइंड कीजिए, दोबारा देखिए। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, हवा में निम्न में से किस गैस की उपस्थिति के कारण पीतल हवा में फीका हो जाता है? इसका उत्तर आपको देना है। तो वो कौन सी गैस है? Hydrogen sulphide. आगे बढ़ते हैं, अचेतन मन की तुलना किससे की गई है? हिमखंड से की गई है। आपको पता है, नहीं पता है तो मैंने पिछले कई वीडियोस में बताया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, वह वस्तु जो नाशवान है उसको क्या कहते हैं? नश्वर। सर्वप्रथम बुद्धि का वैज्ञान बुद्धि का वैज्ञानिक मापन किसने किया, ये आपको बताना है। ये है बिने ने। बुद्धि लब्धि ज्ञात करने का सूत्र किसने दिया था, ये आपको बताना है, ये स्टर्न ने दिया था। आगे बढ़ते हैं, एक दुकानदार अपनी वस्तुओं की कीमत लागत से 30% अधिक अंकित करता है, लेकिन नगद भुगतान पर 10% की छूट देता है। वास्तविक में उसे कितना लाभ होता है, ये आपको बताना है। तो देखिए, इसको कैसे करेंगे? देखिए वास्तविक जो इसकी कीमत है वो मान लीजिए सौ है, ठीक है। अंकित कितना कर रहा है? अंकित उसमें देखिए तीस अधिक अंकित कर रहा है ना, तो सौ अगर कीमत है तो अंकित हो गया एक सौ तीस, ठीक, तीस परसेंट अधिक अंकित कर दिया उसने। अब छूट कितनी दे रहा है? दस परसेंट की छूट दे रहा है, तो एक सौ तीस का दस परसेंट छूट कितनी होगी? तेरह होगी। एक सौ तीस का दस परसेंट छूट तेरह हुई, ठीक है, ये तो समझ गए, दस परसेंट छूट हुई तेरह, और अंकित मान कितना है? एक सौ तीस। तो देखिए एक सौ तीस और वास्तविक में उसे लाभ पूछ रहा है, एक सौ तीस उसने अंकित किया, तीस, तेरह उसने छूट दे दी, तो बचा कितना? एक सौ सत्रह, और उसकी जो लागत थी वो थी सौ, बेच पा रहा है वो एक सौ सत्रह में, तो उसे कितना प्रतिशत लाभ हो रहा है? सत्रह प्रतिशत। याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ई प्रत्यय से बनने वाले शब्द का चयन कीजिए, बड़ाई, मौखिक, चढ़ाई, बलि। ई प्रत्यय यूज हो रहा है तो वो है बलि। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, विद्यालय का वातावरण निर्भर करता है किस पर करता है? शिक्षकों पर निर्भर करता है। शिक्षक अपने हिसाब से वातावरण विद्यालय का ढाल सकते हैं। गेस्टाल्ट का क्या अर्थ है? याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। गेस्टाल्ट का अर्थ है पूर्णाकार। आगे बढ़ते हैं। एक कर्मचारी के भत्ते उसके वेतन के एक सौ पैंसठ हैं, यदि उस कर्मचारी का समग्र वेतन ग्यारह नौ सौ पच्चीस है तो उसका मूल वेतन कितना होगा, ये आपको बताना है। तो सबसे पहले ध्यान देखिए, देखिए वेतन तो होगा सौ, ठीक, और वेतन को मानते हैं सौ, और लेकिन जो उसके मूल भत्ते हैं, मूल भत्ते एक सौ पैंसठ परसेंट है, तो सौ और प्लस एक सौ पैंसठ टोटल कितना हो गया? हो गया आपका दो सौ पैंसठ। इसका मतलब जो उसका कुल वेतन है वो दो सौ पैंसठ परसेंट मिल रहा है, ठीक है। लेकिन इसमें बता कितना रहा है? ग्यारह नौ सौ पच्चीस बता रहा है, ठीक, ग्यारह नौ सौ पच्चीस ये आपका है कुल वेतन, और जो हमने परसेंटेज निकाला है वो दो सौ पैंसठ, ठीक। और हमें निकालना क्या है, हमें मूल वेतन चाहिए ना, तो मूल वेतन हमने सौ माना था तो सौ से गुणा कर देते हैं, ग्यारह नौ सौ पच्चीस बटे दो सौ पैंसठ गुणे सौ, इसको इससे काटेंगे तो ये आ जाएगा पैंतालीस, और पैंतालीस और गुणे सौ बराबर पैंतालीस सौ, ठीक, समझ गए। इसका सही उत्तर होगा पैंतालीस सौ। उसका मूल वेतन है पैंतालीस सौ और भत्ते उसको एक सौ पैंसठ परसेंट ऊपर मिलते हैं, तो पैंतालीस सौ का एक सौ पैंसठ परसेंट मिला लीजिए, पैंतालीस सौ जो आएगा मूल भत्ते उसको जोड़ेंगे तो ग्यारह नौ सौ पच्चीस आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्तमान में किस प्रकार की शिक्षा छात्रों तथा समाज के लिए लाभप्रद है, ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर है रोजगार परक व्यावसायिक शिक्षा आजकल छात्रों तथा समाज के लिए लाभप्रद है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति एक निश्चित कीमत पर प्रति किग्रा पर दूध खरीदता है और इसके साथ पानी मिलाकर उसी कीमत पर बेचता है। मतलब जितने पर खरीद रहा है, मान चलिए कि सौ पे खरीद रहा है और वो सौ पर ही बेच रहा है, लाभ नहीं ले रहा है इसमें, लेकिन उसमें क्या कर रहा है वो उसमें पानी मिला देता है और पच्चीस परसेंट का लाभ ले लेता है। तो सौ का खरीद रहा है और पच्चीस परसेंट लाभ लेके एक सौ पच्चीस पर बेच रहा है, लेकिन उसमें पानी भी मिला रहा है, पानी मिला रहा है, इसका मतलब वो ढाई सौ ग्राम पानी मिला रहा है, क्योंकि पच्चीस परसेंट का लाभ ले रहा है, क्योंकि बेच तो वो उतने रहा है, अगर दूध जितने खरीद रहा है उतने का बेच रहा है, सौ का खरीद रहा है, सौ का ही बेच रहा है, लेकिन उसमें पानी मिला रहा है तो एक सौ पच्चीस का बेच रहा है, तो मतलब पच्चीस रुपए का वो एक्स्ट्रा पानी मिला रहा है। तो पच्चीस का एक्स्ट्रा मिला रहा है तो मतलब कितना पानी मिला रहा है, तो एक हज़ार में ढाई सौ ग्राम, मतलब एक किलो में ढाई सौ ग्राम वो पानी मिला रहा है। इसका सही उत्तर होगा ढाई सौ ग्राम। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, पानी के लिए रासायनिक सूत्र बहुत आसान है, एच टू ओ। रेलगाड़ी शब्द कैसा है? रेलगाड़ी शब्द संकर है, ठीक है, संकर। जब दो भाषाओं से मिलकर कोई शब्द बनता है तो वो होता है संकर। सभी एसिड के लिए आम तत्व क्या है? सभी एसिड के लिए आम तत्व क्या है? हाइड्रोजन। आगे बढ़ते हैं, पोटेशियम नाइट्रेट किसमें प्रयोग किया जाता है? पोटेशियम नाइट्रेट किसमें प्रयोग किया जाता है ये आपको बताना है। तो दोस्तों ये उर्वरक में प्रयोग किया जाता है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में नाई धोबी बंद आंदोलन चलाया गया? प्रतापगढ़ में चलाया गया। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर उपलब्ध सबसे मुश्किल पदार्थ कौन सा है? हीरा। अगला प्रश्न है, 124 का 742 दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, सही उत्तर है बानवे डबल जीरो आठ। अभिज्ञ का विलोम शब्द क्या है? अभिज्ञ क्या? तो अभिज्ञ का विलोम है अनभिज्ञ। किसी टेलीविजन के सेट पर मूल्य पर 10% छूट दी जाती, पुनः उस छूट को 10% छूट, पुनः उस छूट पर 10% छूट दी जाती है, तदनुसार या क्रमिक छूट एक अकेली कितने प्रतिशत छूट के बराबर है? चलिए इसको देख लेते हैं। मान लीजिए 100 है कोई चीज़ की वैल्यू, ठीक है, अब इस पर 10% छूट दिया तो वो कितने की हो गई? 90 की बची। 10% छूट दे दिया तो 90 की बची ना। अब इसी 90 पर 10% की छूट देंगे तो 90 का 10% कितना होता है? 9। 90 का 10% 9, और अगर 9 की छूट देंगे तो वो वैल्यू इक्यासी की हो जाएगी, ठीक है। 100 पे 10% छूट दी तो 90 की हो गई, 90 पे 10% की छूट दी तो 9 घटा के इक्यासी की हो गई। इसका मतलब अगर हम टोटल पे एक छूट दें तो हमारी वैल्यू कितने की थी? 100 की थी, और हम बेच कितने की रहे? इक्यासी की। तो हमें एक छूट देनी है तो हम सीधा 19 की छूट दे दें तो इक्यासी परसेंट, इक्यासी पे हम बेच पाएंगे। तो इसका सही उत्तर, एक छूट पूछ रहा है, एक अकेली कितने प्रतिशत छूट के बराबर, तो वो है 19%। आगे बढ़ते हैं, सोडा पानी में शामिल है, सोडा पानी में शामिल है ये आपको बताना है, कार्बन डाइऑक्साइड। सोडा पानी में क्या शामिल होता है? Carbon dioxide. आगे बढ़ते हैं, थॉर्नडाइक के किस नियम को संतोष तथा असंतोष का नियम कहा जाता है? प्रभाव का नियम। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, शिक्षक का वह गुण जो उसे अन्य व्यवसायियों से अलग करता है, अध्ययनशीलता। शिक्षक हमेशा अध्ययनशील रहता है। आगे बढ़ते हैं, विश्व का उच्चतम झरना यह है वेनेजुएला का। दो नंबरों का गुणनफल 216 यदि एच सी एफ 6 तो उनका एलसीएम, मैंने आपको बताया था दोनों नंबरों का गुणन कर दीजिए और H C F into L C M कर दीजिए। तो दोनों नंबरों का गुणा है 216 और L C M into H C F करेंगे तो एच सी एफ दे रखा है 6 और एल सी एम निकालना है हमें, तो एल सी एम कितना आएगा 216 बटे छः, इसको आप डिवाइड कर लीजिए तो ये आ जाएगा छत्तीस। इसका सही उत्तर है छत्तीस। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, विज्ञ शब्द का विलोमार्थी शब्द क्या है? विज्ञ शब्द का, तो इसका जो विलोम होगा वो है आपका अज्ञ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अंतिम प्रश्न है, कक्षा के शोरगुल को नियंत्रित रखने के लिए संप्रेषण की कौन सी पद्धति सबसे अच्छी है? तो इसका जो सही उत्तर है, शोरगुल की परवाह के लिए बिना शिक्षण आरंभ कर देना। इसका जो जेन्युइन सही उत्तर है वो यही है, शोरगुल की परवाह किए बिना शिक्षण आरंभ कर देना। लेकिन आजकल के विद्यालयों में ऐसा कर पाना बिल्कुल संभव नहीं है कि अगर शोर चल रहा हो आप आते ही पढ़ाने शुरू कर दो, ऐसा संभव नहीं होता है। लेकिन जो इसका आंसर है जिस पे आपको नंबर मिलने हैं वो यही है, कक्षा के शोरगुल को परवाह किए बिना आप शिक्षण आरंभ कर दीजिए, यही संप्रेषण की सबसे अच्छी पद्धति है। तो दोस्तों ये थे आज के पचास अति महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल को Subscribe करके घंटे का निशान जरूर दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का notification आपके पास सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।